खबर मंडला से रिश्वत कोर बीएमो चड़ा लोकायुक्त के हथी 20,000 की रिश्वत लेते गिरफतार मंडला बुगा बिछिया के खंड चिकित्सा अधिकारी दिनेश कुमार टाक सांडे को जवलपूर लोकायुक्त ने 20,000 की रिश्वत लेते रंगे हांतों पकड़ा खंड चिकित्सा अधिकारी ताक सांडे के द्वारा अपने अधिनत सुपर्वाइजर का काकाया से कुगरी हुआ था स्थानांदरन रुकवाने को लेकर पे 54,000 रुपे की रिश्वत मानी गई थी जिसको लेकर आवेदक सुपाश देशराज पिता और स्वर्गिये बालचंदर देशराज उम्र 35 निवासी मोगाओ मलाज खंड जिला बालागाट के द्वारा लोकायुक्त पुलिस को आवेदक दिया गया था कि मेरे मोसा जी महिंदर लाग चोदरी के स्थानांदर के वज में 75,000 रुपे रिश्वत की मांग की गई है जिसको लेकर आज जिसकी पहली किष्टा आज 20,000 रुपे लेकर आवेदक से बी एमाई पिछिया दिनेश कुमार ताक संडे को दी रिश्वत लेते लोकायुक्त के टीम ने रंगी हाथों पकड़ा लोकायुक्त के द्वारा ब जोगरी बलाउट में हो गया था हो गया है तो उसी के लिए उनको किस्थानांतर रुखवाने के लिए मौसाजी ने आविदन दिया था बीया मुसर को तो उनने बूले कि चमुसर के नाम पर आविदन दे दो और उसके बाद उनने पैसे की मांग करी थी तो उसी के लिए आ कितने रिश्वत में कर गई और किसके द्वारा अवे दिया था हमारे फरियादी है सुवाज देश राच इनके मौसाजी है स्री महनलाल चौधरी इनका इस्थाना अंत्रण घुबरी हुआ था और यहां बुवा विश्या सामदाइक सास के ने पदस्त प्रियम है स्री करने के एवज में 75,000 रुपए की मांग की गई थी आज हमने उनकी पत्रम के 27,000 रुपए लेते हुए पकड़ा है कारवाई जारी है सर इसमें कुछ आगे और भी सात में मिले बगती किसी की कुछ खास वज़े नजर आ रही है वो विवेज ना कर भी से थेंकियो सर्थ खबर भारत वश के लिए मंडला मधिवदेश से भूवनिश और कैवट की रिपोट